तो आज हम बात करने वाले हैं KTM 390 Adventure के बारे में देखे KTM 390 Adventure बाइक कैसी है उसके बारे में बात करेंगे और आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए उसके बारे में बात करूँगा लगब 5-4 किलो मिटर मैं चला चुका हूँ इसे और काफी लंबे-लंबे राइड्स भी किये और छोटे राइड्स भी किये दोनों राइड्स मैंने इस पर कर करके देख लिए आपको खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए है आज हम इसी के उपर बात करने वाले है देखे केटियम 390 Adventure बाइक अपने आप में बहुत अच्छी है मतलब कि इस रेंज में 4 लाग के रेंज में अगर कोई एक परफेक्ट बाइक है तो भाई केटियम 390 Adventure ही है पावर भर भर के मिलता है आपको इसको जितना चाहें उतना भगाएं इसे बहुत प्यार से भागती है बट अगर आप सोचेंगे इसे लोकल में चला लें तो भाई ये लोकल चलने वाली बाइक नहीं है ठीक है अगर आप सोच रहे हैं कि कोई ऐसी बाइक ले लें जो कि घर से ऑफिस ऑफिस से घर भी कर लें और कभी कदार टूरिंग करें निकल जाए तो ये वो बाइक नहीं है क्योंकि ट्राफिक में ये आपको बहुत ज़धा परिशान करेंगे क्योंकि इसका लो इंट टॉर्क जो है वो बहुत ज़धा कम है अगर आप इसे एक, दो, तेन गेर है ये शिट्टिंग में और आपको आपको मतलब दुखी कर देगा बहुत ज़ादा दुखी करेगा क्योंकि लो इंट और कम होने के कारण ये जो आपको गेर सिफ्टिंग बार बार करना पड़ेगा एक से दो दो से तीन तीन से फिर वापस एक तो ये चीज ना आपको बिल्कुल परिशान करतेगा अगर आपने इसे कम नहीं किया ना मतलब इ ये बाइक बनी भूइ महीं हैं और पहाडों में चलने के लिए अगर मैं बात करोरेंगों अगर बयद्फित आप बहारों में तो आपको चलना पड़ता है तो फिर दो ये वाइक बार बार बंद होती हूगी नई थे कि यह पाहाडों जब रहात हैं तो इसको अम एक नंब पर करकशे हैं अगर आपको अफ रोड करना है तो ऊसमें कोई दिक्कत नहीं है शहते हैं तो और आप्वस आपको बॉरा हाल शोट से बाल और साथ से घर है तो और इसका जो रेर सेपेंशन है वह बहुत जाधा हाइब है और उसे भी बहुत है इसका ठीक है मतलब जो उसका पिछले सॉकर है वो स्टिफ है मतलब कि आप अगर आप कंपेर करेंगे BMW से बहुत मतलब सॉफ्ट है मतलब अराम से बाइक उपर नीशे हो जाती है बट यह नहीं होती है आपको इसे आपके बैक में पेन होने ही वाला है और जबरदस्थ होने वाला है अभी जो मैंने लास्ट राइड किया था करीबं 10-15 दिन मैं लगतार नेपाल में था और नेपाल में यह बाइक कर लीजिए अगर आप प्लेन रोड पर चला रहे हैं तो इस तरह का एयर सीट पर चलाने से आप बिर्कुल कमफर्टेबल फिल करेंगे मुझे इस राइड पर बहुत जादा पिक मुझे चीज़े समझ में आई कि मुझे यह चीज़े ले कि आने चाहिए थे जो चीज़े म आपने पास रखें नेक्स बात करता हूँ कि इसका गेर जो इसका जो गेर चेंज करने का जो तैस वह देखेगा यवह एक नमबर पर करते दो बहुत जोड़दार आवा जाती कट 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 बहुत जोर की आवाज आती है कि आपके बगल बला राइड कि यह पहले गेर पर इसना आवाज करता है यह पहले गेर की बात हैं लोग यह बोलेंगे क्या आप उसके जो चेन है जो इतना सौकट है उसे कम कर देंगे तो वह बात वो नहीं है बात यह है कि जो चीज हमें मिली है, क्या वो चीज साह है या नहीं है, तो इसमें ना ये साही चीज़ है आपको मिलेगे, अगर इसके, अगर मैं बात करूँ, आप अगर इसको लॉंग राइड पर ले की जाएगे, तो भाई, टरस्ट में, आप सबसे आगे चल रहे होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है बाइक बिल्कुल एक नमर परफॉर्म करेगी इतना पावर है हमेशा आप बिल्कुल एक नमर पर रहेगे जो सबसे अच्छी बात मुझे लगी है इस बाइक की कि इसका जो ब्रेकिंग सिस्टम है भाई लाजवाब है जहां आप बरेक मार होगे बाइक वही के खढ़ी बर्यक बाइक ख़डी हो जाएगी उसे बिल्कुल लंगके एक इंच भी आगे ने बड़ेगी ऐसी मझलब की उसके बरेकिंग सिस्टम से है बहुत बड़े बरे विल्ट उसके जो विल है जो ब्रेकिंग विल्ल है उसका बहुत बड़ा है तो बहुत काम यह बहुत चीज है तो ब्रेकिंग सिस्टम के लिए मैं इसको 10 आफ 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 टेंगा और सीट के लिए अगर आप पुछेंगे तो इसको 6 या 6 ही दूँगा उससे जादा ने दूँगा या रेयर सस्पेंशन के लिए मैं इसको फिर से 6 दूँगा और गेर चेंजिंग में इसको इतनी सारी प्रॉब्लम्स होती है उसके लिए भी मैं इसको 6-7 दूँगा क्योंकि आप चला की देख लिए गल लेने से पहले आ कुछ चीज़ समझ में आ जाएगी मैं ये बात क्यों बोल रहा हूं क्योंकि कई लोगों को देखा है होंगे कि जो चेंज सौकेट्स होते हैं वो चेंज किरा रहे हैं कि कोई 11 दानतवाला लगवारा कोई 15 दानतवाला लगवारा तो कई सारे एक्सपेरिमेंट्स लोग कर हैं बड़ बाइक अपने आप में मैं फिर से बुलूंगा आफ रोडिंग और लॉंग राइड के लिए परफेक्ट बाइक है ये चलिए आज के लिए बस इतना रखते हैं फिर मिलेंगे बहुत ही जल्दी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेकिया नमस्कार